वीलिए वीलिए और उसके बाद हमें पर इसोफेजिल स्टेज बढ़ अजाती है यह बहुत जाता आशान सी है और बहुत सिंपल सी है इसोफेजिल स्टेज का क्या मक्सद होता है अल्वट हमने डिसकस कर लिया कि फूट की इंजेशिन होती है ठीक है पर फूट की चुएंग यहां पीर युदिशन काम इतना ही है कि खाने को इसो फेगुस से गुजारत के कहां पे ले आया है इस टमक की तरफ तीक तो जो जो मेजर चीज आपनी याद रहने है याद रहे ही इसा फेजिल्स्टेज में दो तरह की परिस्टाल्टीक मुझे अगर फूछ करना और वह पर को चाने को आगे की तरफ पुश करती है तो वह जो कि फैरिंग से स्टार्ट हुई थी और फैरिंग से नीचे आती जारी है कहां वे इस वेगस में वही प्राइमरी परिस्टार्टिक वेजन क्या है फैरिंग्स फैरिंग्स में सुपीरियरली पैरस्टाल्टिक वेव स्टार्ट होती है और जितना भी यहां पर बॉलिस होगा उसको पैरस्टाल्टिक मुमेंट्स क्या करती जाएंगी कौन लेके जाएंगी कहां पर टूवर्ड स्टमक ठीक है एक यह बात हो गई याद आपने यही रखना करेंगे तो कि अगर कॉई कौन्टेंट होगा किया करते हैं टिक है फिर यहां पर प्राइंवर्ड ही प्रूसीट करेंगे और इस लेके आ जाएंगी आप सिकेंड़ी पैरस्टाल्टिक की जरूर्ट क्यों पड़े और सिकेंडरी पैरस्टाल्स हैं तुक्राइगा बेकिन एक नहां पे रह गया है जो प्राइमरी पैरस्टाल्टिक की वज़ा से नहीं आ सका था तो यह वाला जो खाने का imore ब्चा वाट अगो mod कर लएंगी त्यूजरी चीज़ आपको समझगी के प्राइमरी पैरס्टाल्टिक यहगो जो के फैरेंग्स के लेवल पर जेनरेट हुई थी मैन वेवस हैं जो के मोस्ली बॉलिस को मुफिराती हैं तुवर्ड स्टमक लेकिन अगर कोई भी थोड़ा बचा कुछा खाने का तुकड़ा या बॉले जरा भी रह जाएगा इसो फेगस में तो वह इसो फेगस के एक्स्ट किसकी है वह मुपार्ष नरविस सिंप्र जेल करते हैं तो इनको पार्षिल जो है वो माइनटरी फलेक्सिज जनरेट कर रहा है और पार्शिली यह जनरेट हो रही है तो एक्स्टिंजिक सप्लाई जो के फैरंक्स के लैवल पर स्टार्ट हुई थी ठीक है और इफरेंट जा रही थी हमारे पास किसके त्रूवेगस के त्रूमेडियूला के पास और मारे पास efferents भी है और center भी है और efferents भी है ठीक है efferents कौन सी है वेगस है center कौन सा है medula है और efferents क्या है वेगस और glossopharyngeal है यानि इसका मतलब है यानि कि जो secondary पैस्टाल्स होती है उसको थू एक्स्टेंजिक या वेगस नर्ट की सप्लाई भी जरूरी होती है है लेकिन ऐसा मस्ट भी नहीं है क्योंकि ऐसे पैशन में कि जिनका brainstem damage हो गया कोई accident का case था कोई tumor या कोई ऐसी चीज़ हुई जिसकी वज़ासे brainstem damage हो गया brainstem के damage होने की वज़ासे जो swalving center था वो damage हो गया ठीक है तो यह जो वेगस अपलाई थी यह कट हो गई तो क्या अभी उस पेशन के अंदर से ट्रीवेज हो सकती है सिकेंडरी पेरस्टार्टिक जनरेट हो सकती है तो यह सो सकती है कुछ बेस के बाद जो उसकी गट वॉल का माइंटरी प्लेक्स है वो से परस्टाल्टिक जनरेट कर सकता है अगर किसी भी विया ट्यूब या किसी भी तरह खाना उसकी सो फेगस में पहुंचाया जाएगा तो उस खाने वह खाना क्या करेगा इस फेगस के डिस्टेंशन करेगा से जाने को लेकि जाएंगी टूवर्ड तो यह चीज़ आपने याद कौन सब्सक्राइब करता है मैंट एक प्लैक्स भी पार्शली और पार्शली वेगस भी लेगन अगर वेगस कट भी हो जाती है जैसे कुछ लोगों के दिमाग में चोट आया या कुछ भी हो गया उनका वह रिफ्लेक्स जो हैवन नहीं आरा वेगस अप्लाए नहीं आरी त तो यहां से यह रि्लाक्स हो जाता है और खाने को ऑडॉप करता है अगर इसके प्रेशर की वेव जेनरेट हुई वी है जो इस बॉलिस को नीचे लेके जा रही है तो इससे पहले के प्राइमरी परस्टाल्टिक वेव यहां पे पहुंचे एक और वेव उफ रिलाक्सेशन जो के माइंट टैरिक इंहिबिटरी नियूरोंड जेनरेट करती है वो वेव उफ एक वेव यहां पे पहुंचे एक और वेव उफ रिलाक्सेशन पहुंच जाती है और इसको बताती है कि उपर से बॉलस आ रहा है उसको रिसीव करने के लिए त्यार हो जाओ उसके रिस्पॉंस में यह जो होता है लोर इसो फीजल से फिंटरी काफी उपन हो जाता है इतना रिलाक्स हो जाता है यह कुछ पार्ट डूलाक्सेशन काके एक विसाफीज़ करने के लीए थांडि सिर्भी खरके स्थे के यह तो यह बात हो गई दूसरी यह बात हो गई कि यह इक कंस्टिक्टिट रहता है तो इसलिए ये constructed form में होता है तांकि acid यहां से उपर ना जाए और ये wall damage ना हो जिनमें ये सफंटर relax हो जाता है कुछ diseases की वज़ा से और उनमें acid उपर जाता है तो हमारे पस ulcers cause होते हैं जिनको मागे discuss करेंगे तो अभी reflex को prevent करने के लिए ये हमारे पस constructed form में रहता है under normal condition और second बात ये है कि वो बता रहा है isophagus के पास एक और wave like slit mechanism होता है जब भी हम चलते हैं फिरते हैं भागते हैं तो हमारे abdomen के अंदर pressure raise होता है pressure raise होने की वज़ा से ये content उपर जा सकता था लेकिन जैसे ही pressure raise होता है ये को बताया कि ये constructed होता है लेकिन जब wave आती है तो ये relax हो जाता है और खाने को easily जाने देता है लेकिन अगर ये relax होने के वेव की approval पर ये further construct कर जाए तो ऐसे condition को हम बोलते है एक लेजिया और एक लेजिया की वज़ा से food का passage block हो जाता है और दूसरी condition ये है कि normally तो ये constructed रहता है तांकि reflux को prevent किया जा सके लेकिन कुछ conditions ऐसे होती है काफी relax हो जाता है और हमाई पास जो stomach content है वो उपर जाता है मिकोजा को damage करता है तो उस disease को जड़ बोलते हैं